नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel thefinaltouch पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश पुलिस का जो एग्ज़ाम आपका 18 फरवरी को होने वाला है उसके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेट लेकर के आए हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब आप जो भी तैयारी कर रहे हो एक तरफ है और प्रीवियस ईयर लगाना एक तरफ है। तो आप इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए, सारे क्वेश्चंस को देखिए। ये नहीं सोचना है क्वेश्चन कितना इजी है कितना हार्ड है। देखिए, फालतू के हार्ड क्वेश्चन करने से बेहतर है, मान लीजिए एग्जाम में जो है अगर पंद्रह क्वेश्चन आता है तो उसमें से दो क्वेश्चन हार्ड होते हैं, तेरह क्वेश्चन ईजी होते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, हार्ड क्वेश्चन करने के चक्कर में हम आसान तेरह क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो आपको फोकस ये करना है कि जो आसान क्वेश्चन आ रहे हों, जो मीडियम क्वेश्चन आ रहे हों, ठीक है, ईजी टू मीडियम मॉडरेट, उनको आपको सॉल्व करना है। हार्ड क्वेश्चन पे दौड़ना नहीं है। अगर आप इजी और मॉडरेट कर लेंगे तो लास्ट में आप हार्ड क्वेश्चन भी कर ले जाएंगे, ठीक है। तो हम इस क्वेश्चन, इस वीडियो में हर टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, तो आप इन वीडियो को पूरा देखिए बिना स्किप किए। और आपका, आपका स्ट्रेटजी ये होना चाहिए कि पहले वीडियो को पॉज करिए, क्वेश्चन को खुद ट्राई कीजिए और फिर मेरे मेथड को देखिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर ही दीजिएगा, अच्छा लगे तो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन ये है कि एक व्यक्ति एक कार्य को 48 मिनट में पूरा करता है, जबकि बी उसी कार्य को 60 मिनट में पूरा करता है। उन्हें एक साथ काम को पूरा करने में कितना समय लगेगा? तो ये जो हो ए हो गया और ये आपका बी हो गया। ए 48 मिनट में करता है, बी 60 मिनट में करता है। इनका एलसीएम निकाल लीजिए। उम्मीद करता हूँ एलसीएम निकालना आपको आता होगा, कुछ भी नहीं करना है। 48 को 16 इंटू थ्री लिख सकते हैं, वैसे ही 60 को 15 इंटू फोर लिख सकते हैं। अब सबसे बड़ा जो है फैक्टर क्या है, 16 यहाँ पे, तो 16 और फिर यहाँ 15 है, पाँच तिया पंद्रह, तो ये 15। जो समझ में नहीं आया आप पूछ सकते हैं, ठीक है। जो भी आपके डाउट हो कमेंट करके आप ज़रूर पूछिए, मैं आपको बताऊंगा। तो 16 इंटू फिफ्टीन हो गया। अब ए का हमें एफिशिएंसी निकालना होता है। ये क्या आया, ये टोटल वर्क आया, ठीक है, ये टोटल वर्क आ गया। अब हमें ए और बी की एफिशिएंसी निकालनी है। एफिशिएंसी क्या होती है? एफिशिएंसी होती है, जैसे मान लीजिए ए उस काम को 48 मिनट में कर रहा है तो एक मिनट में वो कार्य का कितना हिस्सा कर लेगा, ठीक है। तो एफिशिएंसी निकालते हैं total work divided by total time, ठीक है। तो ए की एफिशिएंसी निकालने के लिए 16 into fifteen divided by forty eight करेंगे तो आपका आंसर आया, इसका एफिशिएंसी आ जाएगा सोलह तिया अड़तालीस और तीन पचे पंद्रह, ठीक है। इसकी एफिशिएंसी आ गई 5। वैसे ही आप बी की एफिशिएंसी निकालेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ हो गया पाँच, यहाँ आप जो है सिक्सटी लिख दीजिए, ठीक है। पंद्रह चौके साठ और चार चौके सोलह, बी की एफिशिएंसी फोर हो गई, ठीक। ए की एफिशिएंसी पाँच, बी की एफिशिएंसी चार, ठीक। अब आपको जो है निकालना है कि दोनों मिल के कितना काम करेंगे। अब यहाँ हमें पाँच और चार से क्या समझ में आता है कि ए उस ए जो है एक मिनट में उस कार्य का पाँच यूनिट कर लेगा, पांचवा हिस्सा, पाँच हिस्सा कर लेगा, और बी जो है टोटल कार्य का चार हिस्सा कर पाएगा, ठीक। तो दोनों मिल करके एक मिनट में कितना काम करेंगे, पाँच प्लस चार नौ हिस्सा करेंगे, ठीक है। एक बार मैं इसको पूरा मिटा देता हूँ। अब देखिए हमारे हमें क्या मिला था, sixteen into fifteen total work था, और हमें एफिशिएंसी क्या मिली थी, तो एफिशिएंसी ए की मिली थी पाँच और बी की मिली थी चार, ठीक। और टोटल वर्क कितना हो जाएगा, नौ, यानी कि एक मिनट में वह नौ यूनिट कार्य करेंगे। अब दोनों मिल के उस कार्य को कितने देर में ख़त्म कर देंगे, हमें ये निकालना है, तो डिवाइडेड बाई नाइन कर देंगे, total work divided by total efficiency उनकी। अब यहाँ से तीन पंचे पंद्रह और थ्री थ्री जा नाइन, यह आ गया अस्सी डिवाइडेड बाई थ्री, ये क्या आया, इतना मिनट आया, ठीक है, इतना मिनट आया, अस्सी बटे तीन मिनट आया। इसको आप सॉल्व करोगे तो तीन बीस में कितना हो जाएगा, साठ। इसको आप और थोड़ा सॉल्व करो तो छब्बीस तिया अठहत्तर हो जाएगा, तो छब्बीस मिनट हो गया, ठीक है, छब्बीस मिनट। और अब बचा कितना, अठहत्तर प्लस दो, दो बटे तीन मिनट बचा, two divided by three minute. इसको आप सेकंड में कन्वर्ट कर दीजिए तो थ्री ट्वेंटी या सिक्सटी, ठीक है, और बीस दूनी का चालीस, तो ये आ गया चालीस सेकेंड, चालीस सेकेंड, यानी कि दोनों मिल करके उस काम को छब्बीस मिनट चालीस सेकंड में कर लेंगे, यानी option number one is your correct answer. देखिए मैंने बहुत डिटेल में समझाया है इस क्वेश्चन को, जो भी आपको डाउट हो आप कमेंट करके मुझसे पूछिए, बाकी फिर भी मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। ना समझ में आए तो वीडियो को रिवाइंड करके एक बार और देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन हमारा है अट्ठारह सत्ताईस और अट्ठारह सत्ताईस और एक संख्या की औसत कितनी है, थर्टी है, तीसरी संख्या क्या है। देखिए एक तो इसका सिंपल मेथड ये है, एवरेज क्या होता है, एवरेज होता है इन दोनों तीनों को सम करके तीन से डिवाइड कर देंगे तो एवरेज आ जाएगा। तो सिंपल मेथड जो होता है वो ये है, अट्ठारह सत्ताईस प्लस एक्स, इन तीनों को जोड़ दिया, divided by three is equal to thirty, thirty into three ninety, और ये सत्ताईस प्लस अट्ठारह कितना हो जाएगा, पैंतालीस plus x is equal to ninety, x बराबर कितना आ गया, ninety minus forty five, that is equal to forty five. मतलब कि जो तीसरी संख्या वो क्या है, फोर्टी फाइव है।
ये तो कन्वेंशनल मेथड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा फोर्टी फाइव, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया फोर्टी फाइव। इसको करने का एक, एक और मेथड है, देखिए मैं आपको समझा देता हूँ, सीखिए क्वेश्चन से। देखिए क्वेश्चन आंसर लाना हमारा टारगेट नहीं है, क्वेश्चन से लर्निंग क्या मिल रही है ये हमारा टारगेट है। अट्ठारह है, सत्ताईस है और एक तीसरी संख्या कोई है, उनका औसत कितना है, तीस है। अट्ठारह, सत्ताईस और ये तीस औसत है, ये हमारी तीसरी संख्या होगी, ठीक है। अब देखो एवरेज क्या होता है ना, मान लो यहाँ तीन डंडे हैं, एक, ये दो और ये एक तीन, ठीक है। इनका अगर हम एवरेज निकालेंगे तो पता है क्या होगा, हम इस डंडे का कुछ हिस्सा तोड़ करके इसको दे देंगे, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो गया। अब ये इसके बराबर आ जाएगा, ये जो है बढ़ जाएगा, इसमें जुड़ जाएगा ये, तो ये बढ़ जाएगा थोड़ा, तो ये भी बराबर हो गया। और इसका हिस्सा जो हमने इसको दे दिया तो ये भी इसके बराबर आ जाएगा, ठीक है। यानी कि तीनों क्या हो गए, बराबर हो गए, ठीक है, वही उसका औसत हो जाता है, ठीक। तो अब देखिए क्वेश्चन पे आते हैं। अब क्वेश्चन बड़े आसानी से हो जाएगा। क्या होगा कि देखिए अट्ठारह, सत्ताईस, ये एक्स है, ये तीस है, ठीक है। तो एक संख्या अट्ठारह है पहली, एवरेज तीस है, मतलब क्या है, तीनों को तीस तीस होना चाहिए, ठीक है, तीनों को थर्टी थर्टी होना चाहिए, तभी तो एवरेज तीस आएगा ना। ये तो कितना है, अट्ठारह ही है, मतलब एवरेज से कितना है, माइनस ट्वेल्व है, ठीक। दूसरी संख्या कितनी है, सत्ताईस है, एवरेज से कितनी कम है, तीन कम है, यानी माइनस थ्री। तो पहली संख्या और दूसरी संख्या मिला करके एवरेज से कितनी कम है, पंद्रह कम है, यानी माइनस पंद्रह है। तो जो तीसरी संख्या होगी वह एवरेज से पंद्रह ज़्यादा होगी, यही आपको समझना है। अगर यहाँ पे समझ जाएंगे तो बिना पेन उठाए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं कि पहली संख्या अठारह एवरेज से बारह कम है, सत्ताईस एवरेज से तीन कम है, तो जो तीसरी संख्या होगी वह इन दोनों संख्याएं एवरेज से जितनी कम है उससे उतनी ज़्यादा होगी। समझ रहे हैं, मतलब ये अगर माइनस पंद्रह है तो एवरेज तो पहले मान लो कि तीस होगा ही, भाई तीस तीस सबके पास होना चाहिए ना, तो ये तीस होगा, ठीक है, उसमें प्लस पंद्रह हो जाएगा। इन दोनों में जो एवरेज से कम है, जो कम जितना संख्या है उसका जो सम है उसको हम तीसरी संख्या के साथ जोड़ देंगे तो तीस दस चालीस पाँच पैंतालीस हो जाएगा। तो ये बहुत ही आसान मेथड है, थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे तो ये भी आप सीख जाएंगे, ठीक है। अब देखिए हमें अगर वही बांटना होगा तो क्या करेंगे, इसमें से पहले तीस निकाल लिया हमने, अब पंद्रह बचा, तो इसको तीस करना है तो इसको हम बारह दे देंगे और इसको तीन दे देंगे, तो हमारा क्या आ जाएगा, तीस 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 तीनों हो जाएंगे। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। पहला नॉर्मल मेथड था और ये थोड़ा सा अच्छा मेथड है, तो इसमें भी जो डाउट लगे आप कमेंट करके बताइए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
थोड़ा मैं तेज़ चल रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन कई सारे हैं और आपको, आपके पास इतना समय नहीं है कि आप पूरा समय बर्बाद करो इस वीडियो को देखने में, ठीक है। तो वीडियो देखो, समझो और फिर अपना प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस is must. अब देखिए, यदि ब्याज प्रति वर्ष पर चक्रवृद्धि दस परसेंट है तो दो वर्षों के लिए चौदह परसेंट रुपये पर अर्जित ब्याज क्या होगा? कोई फॉर्मूला की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर ब्याज जो है दस परसेंट कंपाउंडेड है तो दो साल के लिए चौदह सौ रुपये पर अर्जित ब्याज क्या होगा? चौदह सौ रुपये पर दस परसेंट अर्जित ब्याज दो साल के लिए। देखिए सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है कि सिंपल मान लो कि चौदह सौ का दस परसेंट रहता है तो दस परसेंट हो जाता, दो साल के लिए दस, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस, दो सौ अस्सी हो जाता। तो पहले हम सिंपल इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। तो चौदह सौ का दस परसेंट निकालेंगे, पहला साल एक सौ चालीस लगेगा, दूसरे साल भी एक सौ चालीस लगेगा, लगेगा ना भाई। चौदह सौ का दस परसेंट कितना होगा? चौदह सौ का दस परसेंट कितना होगा? एक सौ चालीस हो जाएगा। तो फर्स्ट ईयर के लिए एक सौ चालीस, सेकेंड ईयर के लिए भी एक सौ चालीस हो गया। अब चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है कि इस इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट लगता है, तो एक सौ चालीस पे भी दस परसेंट इंटरेस्ट लगेगा, तो एक सौ चालीस का दस परसेंट कितना हो जाएगा? चौदह। अब आप इन तीनों को जोड़ देंगे तो आपका क्या आ जाएगा, इसको दोनों ऊपर वाले को जोड़ेंगे तो सिंपल इंटरेस्ट आएगा, ठीक है, और उसमें प्लस चौदह कर देंगे तो आपका कंपाउंड इंटरेस्ट आ जाएगा, ठीक है। तो आंसर is to eighty four, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा आपको। देखिए ये आपका, अगर आप ऑप्शन को सही से देखें तो ऑप्शन में सिर्फ एक, सॉरी यहाँ पे जो है आपका, हम्म, ये चौदह है ना, तो यहाँ नाइन हो जाएगा, टू नाइन्टी फोर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन में आप देखेंगे तो यूनिट डिजिट पे सिर्फ एक ही ऑप्शन में चार है, तो आप इसको टिक करके आगे बढ़ सकते हैं, पूरा जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आसान नंबर है तो जोड़ के निकाल लो यार, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो ऐसे आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, पहले फर्स्ट ईयर का सिंपल इंटरेस्ट, सेकंड ईयर का सिंपल इंटरेस्ट, और फिर सिंपल इंटरेस्ट पे जो इंटरेस्ट लगता है वो दस परसेंट आपने निकाल दिया, इन तीनों को जोड़ दिया, दो सौ अस्सी प्लस चौदह, दो सौ चौरानवे is your correct answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन is, तीन वर्षों के लिए प्रति वर्ष चार परसेंट पर जमा पच्चीस सौ रुपये पर अर्जित ब्याज क्या है? अब देखिए यहाँ कुछ बताया नहीं है क्वेश्चन में कि सिंपल इंटरेस्ट है कंपाउंड इंटरेस्ट है, तो हम सिंपल इंटरेस्ट निकालेंगे, ठीक है। देखिए तीन साल के लिए पच्चीस सौ रुपये आपका क्या है, मूलधन है, प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल पच्चीस सौ रुपये है, चार परसेंट, पच्चीस सौ का एक परसेंट कितना होगा, पच्चीस सौ का एक दस परसेंट होगा ढाई सौ, एक परसेंट होगा पच्चीस होगा ना, एक परसेंट हो जाएगा पच्चीस। कैसे निकालते हैं, अगर आपको डाउट होगा पूछिएगा, मैं बता दूंगा, ठीक है। तो एक परसेंट हो गया पच्चीस, तो चार परसेंट कितना हो जाएगा, पच्चीस चौके सौ। अगर एक परसेंट पच्चीस है तो चार परसेंट कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा ना।
एक दो तीन, पहले साल के लिए कितना हो जाएगा, पच्चीस चौके सौ, सौ हो गया सिंपल इंटरेस्ट पहले साल का, दूसरे साल का सौ हो गया और तीसरे साल का भी सौ हो गया। तो कुल मिला के आपका जो सिंपल इंटरेस्ट आया वह तीन सौ रुपये आ जाएगा। तीन सौ रुपये मतलब कि correct answer is four, three hundred is your correct answer. अब यहाँ पे देखिए, आपको अगर डाउट हो कि क्या ये कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं होगा तो आप एक बार ऑप्शन उठा के देख लीजिए ना भैया, सबसे ज़्यादा जो दिया हुआ है ऑप्शन में वो क्या है, तीन सौ दिया है, ठीक है। और अगर इसमें अगर कंपाउंड इंटरेस्ट आप लगाएंगे तो वो तीन सौ से तो ऊपर ही जाएगा ना, क्योंकि यही सिंपल इंटरेस्ट ही तीन सौ हो गया। और अगर आपसे बोलता कंपाउंड इंटरेस्ट बता दो तो क्या करते हैं, ये इस सौ का चार परसेंट पहले निकालते हैं आप, तो कितना हो जाता है, चार रुपये। उसके बाद यहाँ सौ और ये सौ, दो सौ का चार परसेंट निकालते हैं तो आठ हो जाता है। और फिर ये चार का चार परसेंट निकालते हैं, ठीक है, तो दस परसेंट पॉइंट फोर होता, एक परसेंट पॉइंट जीरो फोर होता, तो वन पॉइंट सिक्स आंसर आ, ये, ये, ये वाला कंपाउंड इंटरेस्ट आ जाता तीसरे साल का। अब इन तीनों को आप जोड़ देते तो पूरा पूरा कंपाउंड इंटरेस्ट आ जाता, लेकिन यहाँ पे आपसे कंपाउंड इंटरेस्ट पूछा नहीं है, खाली सिंपल इंटरेस्ट पूछा है, तो तीन सौ आंसर लगा करके आप आगे बढ़ जाएंगे। तो जो मैं एक्स्ट्रा चीज़ें बता रहा हूँ उनको आपको सीखना है और जहाँ डाउट हो कमेंट में पूछना है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि बारह परसेंट की छूट के बाद एक खिलौना एक सौ बत्तीस रुपये में बेचा गया, खिलौने का अंकित मूल्य क्या था? ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि mark price, selling price, CP. छूट हमेशा मार्क प्राइस पे दिया जाता है, यानी मार्क प्राइस में से छूट को अगर माइनस कर देंगे तो सेलिंग प्राइस आता है, और प्रॉफिट हमेशा कॉस्ट प्राइस पे होता है, यानी कॉस्ट या फिर लॉस भी कॉस्ट प्राइस पे ही होता है। तो कॉस्ट प्राइस में अगर आप सेलिंग प्राइस, अगर प्रॉफिट को ऐड कर देंगे तो सेलिंग प्राइस आता है, या फिर लॉस को माइनस कर देंगे, या फिर सेलिंग प्राइस में से अगर आप लॉस को माइनस कर देंगे, सेलिंग प्राइस जो है मान लीजिए आपका अगर एक सौ बत्तीस रुपये है और कॉस्ट प्राइस आपका एक सौ तीस रुपये है, क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ। तो सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को माइनस कर देंगे तो प्रॉफिट आता है, और अगर कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस को माइनस कर देते हैं तो लॉस आता है, ठीक है ना। ये सिंपल कॉन्सेप्ट है, आपको समझना, समझ में आना चाहिए। अब क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए इसको क्या हुआ है, बारह परसेंट की छूट के बाद, तो छूट हमेशा किस पे मिलता है, मार्क प्राइस यानी अंकित मूल्य पे। बारह परसेंट, बारह परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगा, चार तिया बारह, चार पच्चीस में सौ होगा ना, माइनस डिस्काउंट दे रहा है ना, तो पच्चीस पर पच्चीस रुपया मान लो, पच्चीस यूनिट इसका मार्क प्राइस है, तीन यूनिट का डिस्काउंट दिया तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया, बाईस हो गया, और बाईस की वैल्यू दी गई है कितनी, एक सौ बत्तीस। तो बाईस यूनिट की वैल्यू एक सौ बत्तीस रुपये है, तो एक यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी, छः हो जाएगी ना, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह एक तेरह, तो छः रुपये हो गई। अब हमें क्या निकालना है, मार्क प्राइस। मार्क प्राइस कितना है, पच्चीस यूनिट है, तो पच्चीस इंटू छः कर दो, पच्चीस छः के एक सौ पचास रुपये उसका मार्क, मार्क प्राइस आ जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर नंबर Third is your correct answer, एक सौ पचास रुपये। उम्मीद करता हूँ ये समझ में आपको आ रहा होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि चार सौ चौंतीस रुपये में एक पेन बेचकर रमेश चौबीस परसेंट लाभ कमाता है। रमेश ने पेन किस मूल्य पर खरीदा था? ठीक है, चौबीस परसेंट लाभ कमाता है चार सौ चौंतीस रुपये में बेच करके। सिंपल प्रॉफिट होता है उसको, प्रॉफिट किस पे होगा? कॉस्ट प्राइस पे होगा। तो चौबीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी? चार छः के चौबीस, चार पच्चीस में सौ, पच्चीस यूनिट उसका कॉस्ट प्राइस हो गया और उसमें छः आप जोड़ दोगे प्रॉफिट हो रहा है, तो पच्चीस छः के इकतीस उसका सेलिंग प्राइस हो गया। ये सी पी हो गया, ये एस पी हो गया। ठीक, अब इकतीस यूनिट की वैल्यू दी गई है चार सौ चौंतीस, इसको आप सॉल्व करोगे कितना आएगा? इकतीस एकम एक यूनिट बराबर इकतीस एकम इकतीस, और ये चौदह बार में जाएगा। ठीक है, चार एकम चार, चार तीन बारह, तो यह आपका एक यूनिट की वैल्यू आ गई चौदह। फोर्टीन को आप थर्टी वन से डिवाइड करोगे फोर थ्री फोर मिलेगा। ठीक है, तो एक यूनिट की वैल्यू आ गई चौदह रुपये, यानी कि आपको अगर निकालना है कि कॉस्ट प्राइस कितना होगा तो ट्वेंटी फाइव इंटू फोर्टीन कर दोगे तो आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस से कम पच्चीस और एक छब्बीस, पच्चीस से कम पच्चीस और दस पैंतीस। ठीक है, साढ़े तीन सौ रुपये जो करेक्ट आंसर। तो ये आपका एक बार ऑप्शन मैच कर लो, देखो ये क्या आया, पच्चीस चौके सौ, दस आया आपका रिमाइंडर, और पच्चीस एकम पच्चीस और दस पैंतीस, तो साढ़े तीन सौ ही आपका करेक्ट आंसर होगा। Option number one is your correct answer. समझ में आ रहा है ना, एक कॉस्ट प्राइस पे हमेशा क्या मिलता है, प्रॉफिट होता है। ठीक है, और क्वेश्चन में आपसे बोला है कि चौबीस परसेंट का लाभ होता है, तो आप इसको सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। आसान तरीके में बता रहा हूँ, एग्जाम में यही तरीका आपको अपनाना है, आराम से क्वेश्चन बनाते हुए निकलेंगे आप, समय बहुत सारा बचा करके। अब देखिए ये सवाल, सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। पैंतीस का बारह परसेंट क्या है, पैंतीस का बारह परसेंट क्या होगा? ठीक है, पैंतीस का बारह परसेंट क्या होगा, थर्टी फाइव का बारह परसेंट, कुछ नहीं करना है यार इसको, क्या ही है, ये तो मुँह जबानी होगा। बारह पंचे साठ, बारह तीन छत्तीस और छः बयालीस, चार सौ बीस, चार सौ बीस किस में दिख रहा है आपको, चार सौ बीस बस इसी ऑप्शन में दिख रहा है ना। अब बोलोगे चार सौ बीस कहाँ है इसमें, तो आप इसको हंड्रेड से डिवाइड भी तो करोगे भैया, तो सौ से डिवाइड कर दोगे तो क्या होगा, एक जीरो से एक जीरो और यहाँ पॉइंट आ जाएगा, four point two is your correct answer. Simple, समझ गए ना कैसे निकालते हैं, नहीं आया समझ में, देखो बता रहा हूँ, पैंतीस का बारह परसेंट ऐसे ही लिखोगे ना। अब पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच बीस में सौ, दो छक्के बारह, छः सत्ते बयालीस बटे दस, यहाँ दस हटाओगे तो पॉइंट फोर पॉइंट टू आ गया। बस ऐसे ही होगा ये क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
माहिम ने 175 में से एक टेस्ट में 126 अंक प्राप्त किए, माहिम द्वारा प्राप्त अंकों का प्रतिशत क्या है? सिंपल सा सवाल है, एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। 126 डिवाइडेड बाई 175 इंटू हंड्रेड, पच्चीस सते एक सौ पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, ठीक है, पच्चीस सते एक सौ पच्चीस चौके सौ, और यहाँ करोगे तो सात एकम सात और सत्तर बटे छप्पन, अठारह सते एक सौ छब्बीस, अठारह चौक बहत्तर, seventy two is your correct answer, option number two is your correct answer. आसान सा सवाल है, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ये मैं आपके कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए बता रहा हूँ कि ऐसे हार्ड क्वेश्चन में देख करके डरना नहीं है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। हो सकता है एक आध क्वेश्चन हार्ड आ जाए, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन आपको इसी लेवल के होंगे। अगला क्वेश्चन करते हैं। 21 चॉकलेट को फाइव यूनिट इस टू टू के अनुपात में साझा की जाती है, छोटा हिस्सा चॉकलेट होगा कितना? तो देखो फाइव इस टू टू, बड़ा वाला हिस्सा पाँच यूनिट है, छोटा वाला हिस्सा सात यूनिट है, दोनों को सम कर दो, टोटल कितना है? सात यूनिट है। सात यूनिट की वैल्यू कितनी है? इक्कीस चॉकलेट। एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा? तीन। तो बड़ा वाला हिस्सा कितना हो जाएगा? पंद्रह। छोटा वाला हिस्सा कितना हो जाएगा? यानी एक यूनिट की वैल्यू अगर तीन है तो पाँच यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पंद्रह हो जाएगी। और दो यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? छः हो जाएगी। अब जो पूछे बता दीजिए, बड़ा वाला पूछे तो पंद्रह चॉकलेट है, छोटा वाला पूछे तो छः चॉकलेट है। पूछा क्या है? छोटा हिस्सा, तो छः आंसर हो जाएगा आपका। छः zero correct answer, option number two. ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी आसान सा सवाल है, उम्मीद करता हूँ आप लोग कर ही लेंगे। पंद्रह, तीस और चौबीस का एलसीएम पूछा है, पंद्रह, तीस और चौबीस का एलसीएम पूछा है, पंद्रह, तीस और चौबीस का एलसीएम पूछा है। कैसे निकालोगे इसको भैया? कुछ नहीं है, सिंपल सा है। चौबीस को आठ इंटू तीन लिख सकते हो, लिख सकते हो। तीस को पाँच दूनी दस या तीस लिख सकते हो, लिख सकते हो। पंद्रह को पाँच गुणे तीन लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। तो दो का सबसे बड़ा फैक्टर क्या है? आठ है, तो आठ लिख दिया। पाँच यहाँ पे है, यहाँ से पाँच लिख दिया, और तीन यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो एक तीन लिख दिया। आठ पंच चालीस तिया एक सौ बीस, एक सौ बीस देखो ऑप्शन में कहाँ है, वही आंसर होगा, चौथा आंसर, चौथा ऑप्शन एक सौ बीस is correct answer. ठीक है, तो ऐसे ही एग्जाम, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आपको आएंगे, फालतू का हार्ड क्वेश्चन के चक्कर में ना पड़िए, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ मैं आपसे। ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को बार बार लगाइए, और आप कैसे क्वेश्चंस चाहते हैं, थोड़े और हाई लेवल के, थोड़े मॉडरेट, थोड़े से हाई, हाई के चक्कर में मत पड़िए, टफ क्वेश्चन के चक्कर में मत पड़िए, मॉडरेट तक जाइए, मॉडरेट से ऊपर मत जाइए क्वेश्चन सॉल्व करने। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, और जो भी आपके सजेशन हो वो भी शेयर कीजिए, बाकी आने वाले वीडियो में उस पर हम इम्प्लीमेंट कर सकें। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। जय हिंद।